आज के वीडियो में जो स्पर्म की जांच होती है यानी semen analysis report होती है, उसको रिपोर्ट को आप घर बैठे कैसे समझ सकते हैं, क्योंकि डॉक्टर जब आपकी रिपोर्ट देखता है और आपको बताता है ये कमी है या ठीक है, ओके है, इतना ही बताता है, और उसके बाद में आप बहुत कंफ्यूजन रहते हैं कि आपकी रिपोर्ट में क्या ठीक था और क्या कमी है और वो कैसे दूर होगी। तो मैं आपको इस वीडियो में दो रिपोर्ट के माध्यम से आपको पूरी रिपोर्ट डिटेल में आपको एक्सप्लेन करूंगा, जिससे आपको समझ में आएगा कि आपकी रिपोर्ट में क्या कमी है और क्या अच्छा है, वो भी आपको समझ में आएगा। यानी मैं ये कह सकता हूं, आप अपने डॉक्टर को रिपोर्ट दिखाएंगे, अगर उससे पहले ये वीडियो देख लेंगे तो आपको बहुत अच्छी तरह से आपकी रिपोर्ट के बारे में आपको पहले से नॉलेज होगा, और साथ में वो पॉइंट जो आपको डिस्कस करने हैं रिपोर्ट देख के जो डॉक्टर से करना पड़ेगा वो आप आराम से कर सकते हैं, क्योंकि आपको ऑलरेडी रिपोर्ट के बारे में पूरी जानकारी है। तो एक एक स्टेप से हम चलते हैं और दो रिपोर्ट मैं डिस्कस करूंगा। तो सबसे पहले ये आपने देखा होगा कि ड्यूरेशन ऑफ एब्स्टिनेंस जो लिखा रहता है, यानी मतलब ये कह सकते हैं कि आज जो सीमन आपने कलेक्ट किया है, यानी जो हॉस्पिटल में दिया है, उससे पहले सीमन जो आपका स्पर्म था वो कितने दिन पहले बाहर निकाला था, चाहे वो रिलेशनशिप के माध्यम से आपने बाहर निकाला हो, चाहे अपने हाथ से बाहर निकाला हो। तो इसका कहने का मतलब है कि तीन दिन पहले, और आज बीच में गैप कितने दिन का है, तीन दिन का है। किसी का एक दिन का गैप हो सकता है, किसी का आठ दिन का, किसी दिन किसी का पांच दिन का गैप हो सकता है। तो यानी स्पर्म कितने दिन बाद आप रिलीज कर रहे हो। दूसरा पॉइंट आपने ये देखा होगा, लिक्विफिकेशन ऑफ टाइम, यानी ये टाइम कितनी देर लगा आपको सीमन को बाहर निकालने में, तो ये 30 मिनट लगा। जब भी सीमन कोई स्टार्ट करता है बाहर निकालना, वो टाइम भी नोट होता है, हॉस्पिटल में तो पूरा प्रॉपर नोट होता ही है, पर बहुत से ऐसे पेशेंट है जो घर पे ही सीमन देते हैं तो उसका टाइम भी उनको लिखना होता है, पहले ही डॉक्टर बताता है। यानी अब ये किसी को 30 मिनट भी लगता है, किसी को 10 मिनट भी लगता है, किसी को 20 मिनट भी लगता है, किसी को 40 50, एक घंटे से ज़्यादा नहीं लगना चाहिए। ये नॉर्मली 40-50 मिनट से ज़्यादा तो लगना ही नहीं चाहिए, पर फिर भी मैक्सिमम एक घंटे से किसी को ज़्यादा टाइम नहीं लगना चाहिए। ग्रोस जो बात करें, वो बाहर से देखने पे, आप एक डब्बे में जो कलेक्ट करके ले आते हैं उसको बाहर से देखने में वो कैसा लग रहा है उसकी हम बात करें तो अपीयरेंस जो दिखाई दे रहा है वो क्रीमी वाइट है इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग। पर नॉर्मल कौन सा हो सकता है, जो ग्रेश वाइट और पील और ग्रे और क्रीमी, ये सारे नॉर्मल है, समझ रहे हो आप। जो ग्रे कलर का है, वाइटिश है, पीला सा हल्का सा कलर है, ये सारे नॉर्मल है। कहीं आपको लगे कि मैं यहाँ क्रीमी वाइट बता रहा हूँ, यहाँ ग्रे बता रहा हूँ, ग्रेश जो है वाइट है, यही है, मेरा पील लिखा गया, मेरे ग्रे लिखा आया, ये सारे नॉर्मल हैं जो आप है। अब कंसिस्टेंस जो इस रिपोर्ट में बताया है वो थिन है, यानी वो पतला है। बाकी ये ऑपिक थोड़ा सा धुंधला टाइप का गाढ़ा गाढ़ा सा होता है, पर किसी का ये पतला हो सकता है, पर पतला गाढ़ा से ये कभी भी नहीं डिसाइड होता कि उसके अंदर स्पर्म है या नहीं है। पर बाकी ये थिन है, थोड़ा सा ये टाइट होना चाहिए था थोड़ा सा गाढ़ा होना चाहिए। वॉल्यूम की हम बात करें, इसकी वॉल्यूम इस मरीज की देखेंगे तो यानी जब वो एक बार में जब वो बाहर निकाला तो एक एम एल वॉल्यूम है, एक एम एल कम है। नॉर्मली मिनिमम दो एम एल होना चाहिए और किसी भी हालत में डेढ़ एम एल से ज़्यादा ही होना चाहिए, समझ रहे हो, डेढ़ एम एल से ज़्यादा होना चाहिए। तो इसका मतलब यहाँ हम कह सकते हैं अगर वॉल्यूम में कम है तो इसका मतलब वहाँ स्पर्म भी कम है। पीएच की बात करें, जो पीएच होती है वो इनकी सात से आठ होनी चाहिए, इनकी आठ है, 7.2, 7.3, किसी का आपके लिखा आएगा 7.4, 7.7, 7.8, तो ये सात से आठ के बीच में होना चाहिए। जो और ये आपके ये भी लिखा सकता है यहाँ रिपोर्ट में एल्कलाइन होता है, एसिड नहीं होना चाहिए, ये एल्कलाइन होना चाहिए, क्योंकि जो एल्कलाइन बेस बनाने का काम करती है वो आपकी प्रोस्टेट ग्लैंड करती है। तो ये, और दूसरा एक आपने और देखा होगा किसी रिपोर्ट में फ्रक्टोज होता है, किसी में नहीं होता। फ्रक्टोज मतलब ये हमारा ग्लूकोज जो हमें एनर्जी देता है, वैसे ही स्पर्म को एनर्जी देने के लिए फ्रक्टोज रहता है जो प्रेजेंट है इस रिपोर्ट में, और वो होना ही चाहिए, क्योंकि ये क्या करता है हमारा एनर्जी देता है हमारे स्पर्म को। तो ये ठीक है। यहाँ एक चीज इनकी कम है कि भाई देखें तो वॉल्यूम ही कम है, दो एम एल होना चाहिए और यहाँ है एक एम एल, तो यानी किसी का आप देख लीजिए दो एम एल से ज़्यादा होना चाहिए। फिर स्पर्म मोटिलिटी यानी वो गतिशील है, ठीक है, जो हमने परसेंटेज निकाला है सौ में से, तो हम कहें रैपिड प्रोग्रेशन सौ में से बीस ऐसे हैं जो रैपिड करते हैं, बहुत जल्दी गति करते हैं, यानी मतलब आपने सीमन को रिलाइज, इसका मतलब कि आपने सीमन जैसे ही प्राइवेट पार्ट में छोड़ा तो वो सीमन गति करता हुआ बहुत जल्दी आपके अंडाशय तक पहुंच जाएगा, यानी उसको रैपिड प्रोग्रेशन कहते हैं। स्लो प्रोग्रेशन तीस परसेंट है, यानी हम ये कहते हैं ये दोनों मिला के पचास परसेंट होने चाहिए। कौन से? ए वाला और बी वाला, रैपिड और स्लो प्रोग्रेशन वाला पचास होना चाहिए। तो इसका मतलब ये है पचास परसेंट तो है, समझ रहे हो, पचास परसेंट तो है। नॉन प्रोग्रेसिव दस परसेंट है। इमोटाइल जो गति नहीं करते, यानी पचास परसेंट इनके गतिशील नहीं है, पचास परसेंट इनके गतिशील हैं। अब यहाँ फिर भी हम ये कहेंगे कि इनका पहले ही वॉल्यूम कम है, दो एम एल होता तो एटलीस्ट इनका कुछ और इंप्रूवमेंट होता, पर अभी स्पर्म हैं जो गतिशील हैं, खराब स्पर्म ज़्यादा है नहीं। फिर मॉर्फोलॉजी, स्पर्म की मॉर्फोलॉजी, ये तो आपकी ग्रोथ जो थी वो सीमन को बाहर से देखने पे कैसा दिखा। अब आपको माइक्रोस्कोपिक एक होती है ना, उसके अंदर से देखते हैं कि ये कैसा दिखाई दे रहा है, जो आपका एक स्पर्म लेके देखते हैं तो वो कैसा दिखाई दे रहा है। अब आप हम नॉर्मल है, स्पर्म है जो नॉर्मल है वो 35% नॉर्मल है। यहाँ भी मुझे थोड़ा सा कम लगा कि एटलीस्ट 40% तो नॉर्मल होना ही चाहिए था, इनके जो 40% है वो नॉर्मल होना चाहिए था, पर यहाँ 35% है तो थोड़ा सा यहाँ भी कमी है। अब एबनॉर्मल है वो पैंसठ परसेंट है, एबनॉर्मल 50% से ज़्यादा नहीं हो सकते। अब एबनॉर्मल मतलब क्या कमी हो सकती है आपके स्पर्म में, वो यहाँ कहता है हेड डिफेक्ट, 20% का तो सिर खराब है।
टेल डिफेक्ट जो उनकी पूंछ है वो 25 परसेंट की डिफेक्ट है। जिनकी नेक और बीच का जो पार्ट होता है उसका 10 परसेंट डिफेक्ट है। साइटोप्लाज्मिक, ये बहुत माइनर बातें होती हैं कि सेवन परसेंट है और ये थ्री परसेंट है, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं होती, इतनी तो होती है। पस सेल यानी थोड़ा बहुत टू से फोर है, इसका मतलब ये ज़ीरो से फोर है, नॉर्मल हम मानते हैं, पर इससे ऊपर जाती है तो हम कह सकते हैं कि इन्फेक्शन भी है। एपिथेलियल सेल प्रेजेंट नहीं है और कुछ नहीं है इस रिपोर्ट में। इसमें बताया है कि जो semen analysis किया था वो लेबोरेटरी के अंदर लिया है, तो ये प्रॉपर टाइम मिल गया इसको, कितनी देर में लगाया, तुरंत ये जांच हो गई। पर आपको अभी मैंने एक ही रिपोर्ट समझाई है, दूसरी रिपोर्ट और समझेंगे तो बहुत अच्छे से और क्लियर होगा आपको। अब हम बात करते हैं सेकंड जो रिपोर्ट है उसको भी समझना बहुत जरूरी है। जैसे वो लेबोरेटरी में ही कलेक्शन किया गया था, यहाँ कलेक्शन किया गया है जो घर में किया गया है, पर वहां भी आपको टाइम नोट करना है। रिसीविंग टाइम उन्होंने बता दिया कि बारह बज के बत्तीस मिनट पे किया है हमने पीएम पे, और आपने जो कलेक्ट किया था वो बारह बज के दस मिनट पे कलेक्ट किया था। और टाइम ऑफ एनालिसिस ये आपको एक बजे मतलब हॉस्पिटल में डेढ़ साढ़े बारह बजे प्राप्त हुआ और डेढ़ बजे इस हॉस्पिटल में इन्होंने लगा दिया। एक घंटे से ज़्यादा समय का डिस्टेंस नहीं होना चाहिए। यहाँ एक चीज़ की कमी हो गई कि कितना देर लगा आपको semen analysis करने में, तो आप जब स्टार्ट करो बाहर निकालना वो टाइम नोट करो और कितनी देर में आपका बाहर निकल गया वो भी टाइम नोट करें, ठीक है। ये आईडी होती है जो हॉस्पिटल की आईडी होती है, ये पेशेंट का आ, बस आइडेंटिफाई करने के लिए रिपोर्ट है कि ये रिपोर्ट इसी की है। नेक्स्ट टॉपिक में हम बात करें semen analysis की, जो मैंने बोला कि कलर कैसा होना चाहिए बाहर से देखें तो क्रीमी है इस पेशेंट का, बाकी क्रीमी, ओपल, वाइटिश, ग्रे ये सब नॉर्मल है। यहाँ वॉल्यूम की बात करें कि कितनी मात्रा में निकाला, तो यहाँ 2.2 ml निकाला, जो नॉर्मली हमें क्या चाहिए, डेढ़ से ज़्यादा यानी लगभग दो चाहिए, तो हम इसको कह सकते हैं इसमें प्रेगनेंसी पॉसिबल है। वॉल्यूम की बात करें, विस्कोसिटी स्लाइटली विस्कस है, ठीक है, लिक्विड जो स्लाइटली विस्कस नॉर्मल है ये कह रहा है, यानी थोड़ा सा टाइट ही होना चाहिए, बहुत ज़्यादा। लिक्विफिकेशन टाइम इसमें बोला कि 30 मिनट में इन्होंने निकाला है और कंप्लीट इन 10 से 30 मिनट में हो जाना चाहिए रिपोर्ट के अकॉर्डिंग। पीएच यहाँ 7.2 है, मैंने बोला ही था कि 7 से 8 जो पीएच होती है या 7.2 से ज़्यादा होती है वो नॉर्मल है। काउंट की बात करें, यहां कितना आया 42 मिलियन पर एमएल, एक एमएल में कितने हैं 42 यानी 42 हैं, तो हम ये कह सकते हैं कि इस मरीज के 2 एमएल से ज़्यादा ही हैं, तो यहाँ 90 मिलियन स्पर्म है इनके। और जो हमें चाहिए कि एक एमएल के अंदर 15 मिलियन से ज़्यादा यानी 30 एमएल तो मिनिमम चाहिए ही, तो प्रेगनेंसी होने के लिए यहाँ पॉसिबल है स्पर्म। तो प्रोग्रेशन यानी मतलब वो गतिशील कितनी देर में कर रहे हैं, यहाँ टू लिखा हुआ है और यहाँ टू से थ्री, यहाँ चार ग्रेड में आ सकता है आपका, टू भी आ सकता है, जीरो भी आ सकता है, वन भी आ सकता है, थ्री भी और फोर। आपका जीरो और वन नहीं होना चाहिए, टू से ऊपर ही होना चाहिए, टू थ्री फोर, है ना। यानी वो गतिशील कितने हैं, मैंने बोला कि एक तो स्लाइटली थोड़े थोड़े धीमे धीमे गति करते हैं, एक बहुत तेज ग्रेड फोर होंगे तो तुरंत पहुंच जाएंगे। आपने रिलेशनशिप बनाया, तुरंत आधा घंटे में आपके स्पर्म वहां तक पहुंच जाएंगे फैलोपियन ट्यूब तक।
और किसी किसी को छः घंटे लग जाते हैं पहुंचने में। तो ये डिपेंड ऑफ करता है आपके स्पर्म कैसे हैं और आपकी बॉडी कितना रिस्पॉन्स कर रही है। मोटाइल इसमें 38 परसेंट बताया, जो थोड़ा कम है मोटाइल। यहाँ हमें 40 परसेंट से एटलीस्ट ऊपर होना ही चाहिए था, पर फिर भी अगर प्रेगनेंसी होने के लिए एटलीस्ट 32 परसेंट से ज़्यादा होना चाहिए, थोड़े कम है, हम चाहते हैं कि 40 50 60 मोटाइल होने चाहिए। और टोटल मोटाइल हैं जो 35 मिलियन है, जो मैंने बोला कि 90 मिलियन में से 35 मिलियन उनके मोटाइल हैं। और किसी भी हालत में प्रेग्नेंट होने के लिए एक एमएल में 20 मिलियन हमें चाहिए, तो 40 एमएल थोड़ा सा होता तो अच्छा रहता। अब मॉर्फोलॉजी मैंने बताया कि बाहर से देखने पे स्ट्रिक्ट मॉर्फोलॉजी यहाँ कह रहा है कि 2.5 है, जो बाहर से देखने पे मॉर्फोलॉजी दिखाई दे रही है, यानी उस जो एक स्पर्म था उसको हम देखें, इसका एक सिर होता है, एक उसका बीच का हिस्सा होता है, एक पूंछ होती है जो गतिशील करवाती है। तो इसमें कहा कि ये चार परसेंट से ज़्यादा होना चाहिए था, पर 2.5 है तो थोड़ा सा कमी है, इस वजह से इनको प्रेगनेंसी नहीं हो रही होगी, इसलिए चेक करवाया होगा। राउंड सेल्स यानी अदर जो सेल होती हैं, है ना, इन्फेक्शन की या किसी भी चीज़ की, वो एक परसेंट है इनमें, बाकी ना हो तो ही बढ़िया है। तो रिपोर्ट देख के भी बहुत बार डिसाइड होता है कि आपको आईवीएफ कराना है या आपको नेचुरल प्रेगनेंसी के लिए आपको आगे टाइम ऑफ ड्यूरेशन निकालना चाहिए। एक चीज़ और बहुत इंपॉर्टेंट है, जो ये तो महिला को नेचुरल कंसेप्शन यानी उनको प्रेगनेंसी हो, उसके लिए एक एंटी मुलेरियन हार्मोन टेस्ट भी होता है, जो मैंने आ, बात करता हूँ मरीजों से तो तब मैंने देखा है कि बहुत कम ये जांच हो पाती है, करवाते क्यों नहीं है पता नहीं, पर उसमें वो से हमें पता लग सकता है कि अंडे महिला के अंदर हैं या नहीं है। अंडे ही खत्म हो रहे होंगे तो नेचुरली प्रेगनेंसी कैसे होगी। तो ये semen analysis की रिपोर्ट थी, और इसमें फिर भी आपको कोई डाउट लगता है, कुछ चीज़ क्लियरली नहीं हुई है, तो आप मुझसे कमेंट में भी पूछ सकते हैं, जिससे मुझे पता होगा कि क्या कमेंट्स है, क्या कमी रह गई, तो दूसरा वीडियो बना के मैं बता पाऊँ। या फिर आप मेरे आजकल कॉन्टैक्ट नंबर पे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, उसका वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है, लास्ट में आई बटन में भी है, तो वहाँ से आप टाइमिंग लेके उस नंबर से टाइम लेके कि किस टाइम में बात कर सकता हूँ, तो उस टाइम पे आप बात कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।